हे गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Wordnation पे। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, कोरोना वायरस का डबल म्यूटेंट कितना कहर बरपा रहा है भारत की जनता पे। तो इसका ट्रिपल म्यूटेंट जल्द ही भारत में आएगा और यह कितना घातक सिद्ध होगा भारत के लिए। इसके अलावा भारत की स्वास्थ्य सुविधाएं ट्रिपल कोरोना म्यूटेंट के आने के बाद तक कैसी रहेंगी, इसके अलावा कोरोना में इतना फास्ट म्यूटेशन कैसे हो रहा है, म्यूटेशन क्या है, इन सब के बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। पूरी जानकारी के लिए वीडियो के लास्ट तक बने रहें।
Guys, double mutant corona virus के कहर बरपाने के बाद triple mutant corona Bharat में पांव पसार रहा है। ट्रिपल म्यूटेंट कोरोना के जीनोम सीक्वेंसिंग में पाया गया कि ट्रिपल म्यूटेंट कोरोना ने जो नया स्वरूप लिया है, अपना अवतार लिया है, यह नए स्वरूप लेने के कारण बहुत कमज़ोर हो गया है। ट्रिपल म्यूटेंट कोरोना पहले म्यूटेंट वाले कोरोना से भी कमज़ोर है। गाइस, म्यूटेशन का मतलब है जब किसी जीव के करोड़ों वंशज हो जाएं तब उनमें थोड़ा सा परिवर्तन हो जाता है, जिसे हम म्यूटेशन कहते हैं। इंसान को ही ले लीजिए, इंसान प्रारंभिक काल में एक बंदर की भांति था, धीरे धीरे इसमें परिवर्तन आया और आज का इंसान कैसा है। पहले का इंसान जो है पत्थर का हथियार चलाता था, आज का इंसान राफेल विमान चला रहा। चूँकि कोरोना वायरस का जीवन काल 14 से 15 दिन का होता है, इसलिए इसमें म्यूटेशन जल्दी देखने को मिल रहा है। और इंसान का जीवन काल 70 से 80 साल का होता है, इसलिए इंसानों में म्यूटेशन काफ़ी धीमी गति से होता है। विशेषज्ञों की माने तो कोरोना का third wave अक्टूबर या सितंबर में भारत में आ जाएगा। उस वक्त तक third wave पर काफ़ी हद तक काबू पा लिया जाएगा। 15% तो ऐसे कोरोना पेशेंट हैं जो रिकवर हो लिए रहेंगे और 15% बच्चे जिन्हें वैक्सीन की ज़रूरत ही नहीं होगी, और 15% कुछ ऐसे भी लोग हैं जिन्हें कोरोना हो भी गया है और वो ठीक भी हो गए हैं और उन्हें पता भी नहीं है। तब अक्टूबर या सितंबर तक भारत की 40% जनता का वैक्सीनेशन हो जाएगा, तो बाकी बची 30% जनता। 30% जनता के लिए पूरी तरह से वेंटिलेटर और oxygen cylinders, hospital bed available होंगे और पूरी तरह से मेडिसिन वगैरह की किसी भी प्रकार की उस टाइम कमी नहीं होगी। और बात करें इस टाइम की तो भारत में इस टाइम 80% जनताओं को स्वास्थ्य सुविधाएं चाहिए, जिसमें अव्यवस्था तो जाहिर सी बात है होगी ही। अगर वैक्सीनेशन में सरकार तेज़ी लाएगी तो शायद परसेंटेज इससे भी कम होगा उस टाइम का।
दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, नहीं अच्छी लगे तो डिसलाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा। मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में।